नमस्कार, Vindhyatimes में आप सभी का स्वागत है। रीवा इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्र राहुल कुमार शुक्ला ने रीवा और विंध्य का नाम रोशन किया है। राहुल का चयन देश के सर्वोच्च संस्था भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र में असिस्टेंट साइंटिस्ट ऑफिसर पद पर हुआ है। गर्व करने की बात है कि राहुल ने देश भर में छठवीं रैंक हासिल कर इस बड़ी उपलब्धि को पाया है। वहीं चलिए आपको बताते हैं कि राहुल आखिर कहां से हैं और उन्होंने इस मुकाम को हासिल करने के लिए कितनी मेहनत की है। देखिए ये रिपोर्ट। रीवा जिले के देवतालाब विधानसभा क्षेत्र के 12 गांव के निवासी राहुल कुमार शुक्ला का चयन भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र में असिस्टेंट साइंटिस्ट ऑफिसर के पद पर हुआ है। राहुल की ऑल इंडिया रैंक छठवीं है। वहीं परिवार के लोगों ने बताया कि यह पूरे परिवार के लिए गौरव का विषय है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र मुंबई में है। भाभा परमाणु शोध केंद्र देश के सबसे बड़े अनुसंधान केंद्र हैं, जो भारत का परमाणु ऊर्जा आयोग के अंतर्गत आता है और देश के सर्वोच्च संस्था में काम करने का अवसर रीवा के राहुल शुक्ला को मिल रहा है। इस संस्था में चयन होना बड़ी बात है। रीवा जिले के लिए यह एक बड़ी उपलब्धि है। राहुल शुक्ला शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज में बीटेक के सिविल ब्रांच में फाइनल ईयर के छात्र हैं। उनके द्वारा वैकेंसी निकलने पर इसके लिए ऑनलाइन आवेदन किया गया, जिसके बाद 4 अप्रैल को जबलपुर में उनकी परीक्षा हुई और इसका परिणाम आने के बाद 31 मई को इंटरव्यू के लिए उन्हें बुलाया गया। करीब 1 घंटे राहुल का इंटरव्यू मुंबई में हुआ और इसके बाद 12 जुलाई को इसका परिणाम जारी कर दिया गया, जिसमें इस केंद्र के लिए देश भर से चुने गए 187 लोगों में राहुल कुमार शुक्ला की छठवीं रैंक है। बता दें, राहुल एक मध्यम वर्गीय परिवार से हैं। उनके पिता शिव कुमार शुक्ला सिंगरौली हाउस में सिक्योरिटी गार्ड हैं, वहीं मां गृहिणी हैं। आर्थिक तंगी के बीच राहुल ने संघर्ष के साथ इस उपलब्धि को हासिल किया है। राहुल शुरुआत से ही एक मेधावी छात्र रहे हैं और अच्छे नंबरों से उन्होंने अपनी परीक्षाएं उत्तीर्ण की हैं। इनका यही नतीजा है कि उनकी कड़ी मेहनत के कारण भाभा परमाणु अनुसंधान में उनका चयन हो पाया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राहुल आईएएस बनना चाहते थे। उन्होंने बताया कि आगे चलकर तैयारी भी करेंगे। क्योंकि परिवार में आर्थिक तंगी थी, इसलिए उन्होंने अपनी बीटेक पूरी करने से पहले ही नौकरी की तलाश की और इसी बीच भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र में आवेदन किया गया और उनका प्रथम प्रयास में ही चयन हो गया। करीब 12 लाख रुपए सालाना का पैकेज राहुल को फिलहाल दिया गया है। उन्होंने यह कहा है कि आगे आईएएस की तैयारी करेंगे। साथ ही युवाओं को संदेश देते हुए उन्होंने कहा कि युवा अपना लक्ष्य बनाएं और केवल उसी पर केंद्रित होते हुए उसे पूरा करने का प्रयास करें।